ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं फॉर द एरीज साइन, यानी कि मेष राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो हफ्ता है आप सभी लोगों के लिए क्या चेंजेस लेके आ सकता है। आ, ये एक जनरल रीडिंग है। अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, welcome you, don't forget to like, share and subscribe our channel. और बाकी की जो डिटेल्स है अपॉइंटमेंट के लिए वो भी स्क्रीन पर ऊपर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन और एरीज देखते हैं आ, कैसी रहेगी आपकी लव लाइफ इस हफ्ते, और फिर हम बात करेंगे करियर की। Aries, okay, feeling little shattered, या हो सकता है कि ब्रेक ले रहे हैं, ठीक है, थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो आप थोड़ा सा ब्रेक ले रहे हैं। You want like things are very slow, sleep mode पे जैसे होता है ना, तो वो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है। बट uh, फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, ठीक है, वो चीज़ तो है। But yes of course feeling little painful about something, सोच सोच के मन भी थोड़ा सा परेशान हो रहा है। आपके पार्टनर जो है उन्होंने भी अपने आप को थोड़ा सा डिस्टेंट किया हुआ है। Why? Because they are also taking time, they are also thinking, ठीक है, वो भी सोच रहे हैं उनका नेक्स्ट मूव क्या है। देखिए कभी कभी मुझे ऐसा लगता है लाइक देयर इज, या तो आप लोगों के बीच में थर्ड पर्सन है कोई, ठीक है, या इट्स uh, अबाउट कि वो अपने आप को थोड़ा सा लाइक uh, अपना कार्ड अप कर रहे हैं। Why? Because they want you to take action, ठीक है, वो चाहते हैं कि आप एक्सप्रेस uh, करें, आप उनकी तरफ आएँ, आप अपनी फीलिंग्स का इजहार करें, वो चीज़ हो सकती है। एंड uh, या फिर आपकी ये स्टोरी वाइस वर्सा हो सकती है, ठीक है, वो जो भी, बस yes this is what I am getting. अब आपकी तरफ से मुझे ऐसा लगता है it's about like may be हो सकता है आप किसी से उनके बारे में बात करें, ठीक है, किसी से uh, मतलब, या फिर इट्स अबाउट जगलिंग। मुझे ऐसा लगता है यस थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो आपको लाइक जगलिंग वाली सिचुएशन दिखाई दे रही है, आपको समझ नहीं आ रहा क्या करना है, क्या करना है, आउटकम क्या है for this situation. I think yes, मुझे ऐसा लगता है we have two two queens here, so maybe yes there is like ये जो कनेक्शन है आपका इट्स नॉट टोटली एंडेड, मुझे ऐसा लगता नहीं है, ठीक है, इट्स जस्ट लाइक uh, मतलब आगे भी ऐसे ही बढ़ रहा है और सिचुएशन वही सेम है, you know like you are like totally connected to each other. और मे बी हो सकता है आप लोगों की दोनों की लाइफ में कुछ है, टॉक्सिक पास्ट है या सिमिलर पास्ट है या सिमिलर सिचुएशन है, आप निकल रहे हैं uh, उसके through. And this is the thing I am getting for all the Aries people, जो लोग, ठीक है, uh, जो भी है, कुछ के लिए हो सकता है it's about like you know you are going through कुछ, uh, आपकी मैरिड लाइफ में कुछ ऐसा चल रहा है, सो uh, वो चीज़ भी दिखाई दे रही है। सो या same same story, you know, same kind of a story.
ओके, सिंगल aries की बात करेंगे। For all the single Aries who is coming. Okay, we are getting that, uh, okay, single Aries, uh, uh, शायद हो सकता है already new love is there, ठीक है, या आप थोड़ा सा, uh, मे बी क्लोज्ड ऑफ हैं। वाई? Uh, शायद हो सकता है टाइम ले रहे हैं, शायद हो सकता है सिचुएशंस जो पास्ट में हुई उनसे निकलने की कोशिश कर रहे हैं, और maybe it's about you know कि आप चाह रहे हैं कि धीरे धीरे जो आपने बहुत कुछ टॉलरेट किया है, it's about like moving towards a safe space, वो चीज़ दिखाई दे रही है, like, uh, you know waiting for something. तो सिंगल aries के लिए मुझे ऐसा लगता है कि yes love is there, but आप पेशेंस रख रहे हैं एंड, uh, मे बी कोई है जो आपको रीच आउट करना चाहता है और चाहता है कि ये कनेक्शन काम करे, ठीक है, तो वही चीज़ मुझे दिखाई दे रही है for all the single Aries. चलिए अब हम करियर की बात करेंगे। करियर वाइज, uh, ये जो हफ्ता है कैसा रहेगा aries के लिए? Okay, it's about expansion, it's about कुछ काम हो सकता है जिसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, एक्सपेंशन uh, है, डिसीजन मेकिंग है आपकी तरफ से, बट द थिंग इज़ कि कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। मे बी, uh, लाइक बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं, पार्टनरशिप में है तो उस चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है। मे बी हो सकता है कि कोई टेंडर है जो पास नहीं हो रहा है, और या हो सकता है कि आप कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो चीज़ नहीं हो पा रही है, ठीक है, uh, या, uh, मतलब ठीक है हर कोई अपनी अपनी राय दे रहा है, बट वो चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं for all the like mixed emotions, you know. So आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या करें, पार्टनरशिप है या क्या है, तो कैसे करें, क्या करें, वो चीज़ मुझे aries के लिए स्पेशली इस हफ्ते दिखाई दे रही है। एंड, uh, कुछ के लिए हो सकता है इट्स अबाउट, uh, कि अगर आप जॉब करते हैं तो maybe, uh, you know higher authority जो आपके ऊपर है, जो काम है, जो आपके बॉस हैं, तो आपने कुछ अप्लाई किया है या सारे एक ही चीज़ के लिए, एक ही पोजीशन के लिए you are fighting for something या ऐसा कुछ चल रहा है एंड, uh, देखते हैं कि who is getting you know that position या ऐसा कुछ हो सकता है, एंड you are trying अपनी तरफ से, you are trying your level best, uh, तो वो चीज़ें हैं। तो कुछ डिसीजन मेकिंग है, हो सकता है कि ट्रैवल को, uh, से रिलेटेड हो, हो सकता है कुछ बाहर जाना हो या कुछ उसके लिए कुछ, uh, स्पेसिफिक मूव हो। चलिए, क्या गाइडेंस है for all the Aries? Please angels हमें बताइए क्या गाइडेंस है for all the Aries people. Okay, so we have heal your heart here, ठीक है। Maybe you are experiencing something, like कुछ ना कुछ चल रहा है आपकी लाइफ में, तो आप, uh, कुछ ऐसा फील कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन, हील करना पड़ेगा। Something like something is coming up, आपकी लाइफ में कुछ हो रहा है एंड uh, ये इसलिए हो रहा है सो that आप अपने आप को या तो कुछ छूट रहा है, ठीक है, पीछे की तरफ कुछ छूट रहा है, so you have to heal your heart, ठीक है, और आपकी लाइफ में कुछ है जो आप बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो पेशेंस इज़ द की, ठीक है, patience is the key, you have to keep patience. और अपनी एनर्जी को राइज करने का टाइम आ गया है। Creativity, we have empress year, ठीक है, empress energy. So it's about कि uh, ये जो भी चीज़ हो रही है it's for your higher good only, कि uh, मतलब जो आपको हील uh, करेगा और जो आपको अभी तक मुझे ऐसा लगता है कि आप भटक रहे थे, या हो सकता है कि आप जैसे आप देख सकते हैं एक ये शेर है uh, जो कि you know like sheeps के झुंड में फंसा हुआ है, तो उसको लगता है कि नो पोटेंशियल, नथिंग, कुछ नहीं है, तो प्रॉपर कंडीशनिंग नहीं हो पाई। सो अब वो वक्त आ गया है, you have to you know like up, अपना जो है पोटेंशियल पहचानने की और आगे बढ़ने की, you know, और विद पेशेंस ऑफ कोर्स। तो जो चीज़ होती है अच्छे के लिए ही होती है एंड इट्स अबाउट रिग्रेट को छोड़ के and don't be codependent on anybody, you have to do your stuff on your own, वो चीज़ दिखाई दे रही है। सो दिस इज़ इट, ये थी आपकी रीडिंग एरीज। आई होप आपको पसंद आई हो और मुझे कमेंट करके बताइए कैसी लगी। मिलती हूँ next time, till then take care, bye.